रामायण में कुछ ऐसे तथ्य मिलते हैं जो काफ़ी हैरान कर देते हैं। इस वीडियो में हम जानेंगे सीता स्वयंवर से जुड़े कुछ हैरान कर देने वाले तथ्य। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। फैक्ट नंबर वन, जिस धनुष को सीता स्वयंवर के लिए चुना गया था वो धनुष भगवान शिव का धनुष था और उस धनुष का नाम था पिनाक। फैक्ट नंबर टू, क्या आप जानते हैं कि सीता स्वयंवर क्यों रचा गया था? दरअसल उस वक्त की परंपरा के अकॉर्डिंग एक स्त्री को स्वयंवर चुनने का अधिकार था, यानी कि खुद की शादी के लिए अपनी मर्जी से वर चुनने का अधिकार था, इसलिए सीता स्वयंवर रचा गया था। इतिहासकारों के अकॉर्डिंग भगवान राम और माता सीता ने सीता स्वयंवर से पहले ही एक दूसरे को पसंद कर लिया था। फैक्ट नंबर थ्री, क्या आप जानते हैं कि सीता स्वयंवर के लिए धनुष को ही क्यों चुना गया था? अगर नहीं पता तो आपको बता दूं कि भगवान शिव का ये धनुष काफ़ी भारी था और इसे उठा पाना दो हज़ार बंदों का काम नहीं था, लेकिन माता सीता बचपन से ही इस धनुष को अकेली ही उठा लेती थी, इसलिए Raja Janak ने सीता स्वयंवर के लिए इस धनुष को चुना था और शर्त रखी थी कि जो भी इस धनुष को उठाएगा उसी के साथ विवाह होगा माता सीता जी का। फैक्ट नंबर फोर, हम सब जानते हैं कि सीता स्वयंवर में बड़े-बड़े राजाओं के साथ खुद रावण भी आए थे। ये धनुष उठा पाना किसी के बस की बात नहीं थी, लेकिन हम सब जानते हैं कि रावण इतने शक्तिशाली थे कि वो ये धनुष आसानी से उठा सकते थे, लेकिन इतना शक्तिशाली होने के बावजूद भी रावण ये धनुष नहीं उठा पाए। लेकिन क्यों? दरअसल रावण को अपनी ताकत का अहंकार था और इस धनुष को उठाना रावण के लिए कोई मुश्किल काम नहीं था। अगर कोई इस धनुष को अपनी ताकत के अहंकार से उठाता तो इसका वजन बढ़ जाता। धनुष उठाते वक्त जैसे जैसे रावण के मन में अपनी ताकत का अहंकार बढ़ता गया, वैसे वैसे धनुष का वजन बढ़ता गया। इसी वजह से रावण भगवान शिव के धनुष पिनाक को नहीं उठा पाया और भगवान श्री राम के मन में अहंकार ना होने की वजह से उन्होंने बड़ी ही आसानी से उठा लिया इस धनुष को। भगवान श्री राम जानते थे कि ये कोई साधारण धनुष नहीं है, ये भगवान शिव का धनुष है, इसलिए पहले भगवान श्री राम ने इस धनुष को नमस्कार किया, फिर इसकी परिक्रमा की और बाद में बड़े ही प्रेम से इस धनुष को उठाकर तोड़ दिया। तो गाइस, ऐसे और facts जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.